Hello everyone and welcome back to Warlmanda So guys, आज और आज की वीडियो में लाइव इस लिया आ रहा हूँ क्योंकि आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि मेरी आनेवली वीडियो जो है वह हिंदी में हो सकती है मेरे एक confusion था जो मैंने अपने YouTube Community post पर share किया था कि मेरी आने वाली वीडियो में मेरी लेंग्वेज जो हो हिंदी होनी चाहिए पर इंग्लिश क्योंकि जब मैं इंग्लिश वीडियो डालता हूं तो मेरी वीडियो पर बहुत सारी कमेंट्स आती कि भाई हिंदी में वीडियो बना और जब मैं इंग्लिश में हिंदी में सब्सक्राइब करें कि मैं कुछ ऐसी वीवर्स बनाओ कि मेरे इंग्लिश और हिंदी वीवर्स दोनों को वीडियो समझ में तो यही मैं कहना चाहता था गैस और गैस एक बड़ी बात यह है कि यह जो वीडियो आप देख रहे हैं कलर वस्ट 7 एक GSI है और गैस यह जो GSI वह ब अगर आपको यूजर एक्सपीरेंस चाहिए है यूजर इंटरफियस देखना एक अलरोस 7 तो आप यह से इंस्टॉल कर सकते हैं पर अगर आप डेली ड्रैवर्स करने चाहते हैं तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं यानि कि आप कॉल्स नहीं कर सकते आपके नहीं आएंगे दोन के लिए अगर आप इन इश्यू से ठीक है कौन मतलब यूज करना चाहेगा अगर इतनी बड़ी प्रॉब्लम से यह में तो को यूज नहीं करेगा अगर अगर आप का एक्सपीरेंस लिए चाहते तो आप इंस्टॉल कर सकते हैं तो आप वीडियो करते हैं तो चलिए शुर फिर इसमें जो .img file है उस पर long hold करके copy कीजिए और कहीं पर भी इसको paste कर दीजिए जहां पर भी आप चाहें किसी भी फोल्डर में आपको पेस्ट कर दीए तो आपकी image जो आप एक्स्रेक्ट हो जाएगी इसके बाद एक बड़ा काम चापको करना वह यह है कि आप किसी भी पर हो यह यह पर एक पर हो अगर आपने screen lock या फिर pattern डालका रखा था है fingerprint तो आप सारी security हटा दें fingerprint delete कर देए और guys आप जो आपका pattern lock होगा या फिर password लॉग होगा तो आप उसको भी रिमूफ कर दें तो जैसे कि मैं यहां पर रिमूफ कर रहा हुमारा पास्वेड लॉग तो गाइस रिमूफ कर दें नन पर क्लिक करके जैसे आप लॉग कर आएंगे तो गाइस इंक्रिप्शन से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम नहीं करना है जैसे यह रिकवरी में रिबूट हो जाए सबसे पहले तो अपने डेटा और सिस्टम को बैक अप कर लें तो गैसे बचाता हूं वाइब करने से पहले तो गई एंड्रोइट फोल्डर को मैं सबसे पहले रिनेम कर देता हूं क्योंकि एकर उसमें कोई ओबी फाइल स फोट हो एपली केशन की बस इतना करने के बाद में लाइब कर देता हूं तो देखिते आप वाइप कैसे करना यतो कर दिया आप क्लेकर लेक av до एक मिन nszi की थी तो मेरी सिर्टम सिर्थ में में है तो अब देख सकते हैं स्फुल कर लेकर करते आउद है ऍनस्टाइल को और स्वाइब करना है उसके बाद हमें simply reboot system पर क्लिक कर देना है जैसे हमारा फोन सिस्टम में बूट हो जाना चाहिए कलरोस 7 system image install होने के बाद रियल्मी लोगों पर यह स्टक हो जाता है थोड़ी दीर तक एक से दो मिनिट के टाइम यह पर लग जाता है तो गाइस बिलकुल भी आप परिशान नहीं बस इंतेदार करने दो मिनिट तक तो गाइस देखिए यहां पर हमें फोन ने किक बैक कर दिय देना है system or data को तो यह देखिए system or data already mounted है तो हम जाएंगे file manager में और हम जाएंगे phone के रूट में जहां पर हमें data folder में लेगा इस data folder में हमें सारी चीज़ें यहां से डिलीट कर देनी है सिर्फ media folder को छोड़के अनक्रिप्टेड और system जो भी हो गाइस आपको यहां से डिलीट कर देना है सिर्फ media folder को छोड़के मीडिया folder को अगर डिलीट करेंगे तो इंटरनल स्टोरीज वाइप हो जाएगी तो मीडिया फोलडर को डिलीट नहीं करना है बागी सब folder files जो भी है वो सारे अब डिलीट कर दें हां से तो देखिए मैंना एक के बाद एक सारी डिलीट कर दी है गाइस इतना करने के बाद म मजिस्क आप इंस्टौल है लगೆ है दो एक बार हम फिर से मेंट इंस्टौल करले तो यहां पर है इसे फ्लेश कर देता यहां यहां पर मजिस्क इंस्टॉल अब हमें सिंप्ली रिबू सिस्टम पर क्लिक कर देना तो आद रीयdock का लोगो तो यहाँ पर हमें फिर से एक,दो मिनित इंतितार करना है, जपनारा हमारी स्क्रीन ऐसी blue हो जाएगी हमें कुछ प्रॉब्लह्यम नहीं यह से एक बार our phone restart हो तो आपको कुछ यहाँ पर एकड़ोपन और इंतितार करना होगा, उसकी बार फोन फिरSab Teams होगा तो इस नेक्स टाइम में हमारा फोन फिर से दो मिनिट के इंतिजार के बाद एंड्रोइड लोगों पर आके रिबूट हो जाएगा तो आप देख सकते हैं कि हम बूट कर चुके हैं तो यहां पर कुछ चाइनीज लेंग्विज में लिखा है सबसे पहले तो दिखें मने लेंग्विज को अग्रिफ कर लिया है तो गाइस अब सैट अप कंप्लीट करते हैं तो गाइस अब हम एक्षपीरिज़ कर सकते हैं क्या है यहता है तो यह हमारा फॉर्स लोग जो स्कृन 7 तो गैस new UI जो है बहुत ज्यादा पसंद आप देख सकते इस यहां पर थोड़ से तो हम सबसे पहले जाते आभाउट फोन में तो कहा है बाउट फोन यह रहा तो आप देख सकते हैं Android वर्जिंट 10 और डिवाइस ने में आप कुछ नहीं देख सकती क्योंकि अभी एक GSI है तो गाइस यह आप Android 10 देख रहे कितने स्मूथ है आप बहुत ज्यादा स्मूथ यहां पर जैसर से बहुत ज्यादा स्मूथ यह आई है तो चलिए सबसे पहले मैं आपको दिस्प्ले सब्सक्राइब में अफ यहां से आप कैलरि है कल्रार कर सकते हैं आप ऑन प्लेकपर इसे कभी पर यह कर तो यहां से हमारे डिवाइस को कस्टमाइज कर सकते हैं लॉक स्क्रीन और हों स्क्रीन दोनों चीजिए यहां से कस्टमाइज कर सकते हैं तीम अपलाई कर सकते हैं और हम यहां पर आइकन भी सैट अप कर सकते हैं डिफरेंट टाइप आइकन राउंड पैबल और कस्टम आइक साँंड यहां पर सब्सक्राइब कर सकते हैं तरिंग्तों साब कोई पुरानी कलर्वाइस वाली मिलती है और नियुक्त को आपको फिंगर प्रिंट करने का ऊप्षन दिखे ज़रूर पर जबाप करने जाओगे तो गई आप कुछ इस तरीकी के आरा देखोगे ट्राय अगैन क्योंकि गाइस फिंगर्प्रिंट इस नौट वर्किंग एस एक्सपेक्टेड कैस्ट अगर हम स्मार्ट लॉक सैटिंग्स में जाए तो यहां पर आपको पहले पास्विट डालना पड़ेगा उ और यहां से आप कन्वीनिस टूल्स में आप जाएंगे तो यहां पर आप देखेंगे नविगेशन बटन तो यहां से आप नविगेशन बटन को कस्टमाइज कर सकते हैं इनेबल कर सकते हैं थरी बटन वाला सेट अप कुछ इस तरीकी किसे तो एंड्रोइड जैसर जो है आपको एक रिटन बबल तो यहां पर आपको कुछ बबल देखने को मिलता है तो आप इसको हाइड कर सकते हैं जिसमें आप कस्टम अप्लिकेशन आइड कर सकते हैं यह कलर वसका अल्रडी एक फीचर था और अभी है इसमें तो ओके गईस यहां पर मेरा फोन चुका है तो आपको कुछ ऐसे रैंडम क्रेश और बूस देखने को मिलेंगे कलर वस 7 की GSI में तो आप जानते ही होंगे कि यहां पर आपको सिक्याओर करने के लिए आप्शन मिल जाएंगे आपके फोन को जैसे कि आप एप्लिकेशन पर पासकोड डाल सकते हैं प्राइवेट रख सकते में आप्लिकेशन्स को ने एक पर आपको कुछ तरीके बैटरी युवाई देखने को मिल जाएंगे यहां पर आपको बैटरी पर सेट्सेन्स प्राणी शेटिंग मिलेंगी और ओको सारी अकौंट अद करने के ऑप्शन मिल जाएंगी तरसक्ट गूगल या फिर सारी अकौ और नहीं है और नेटवर्क कनेक्ट नहीं हो रहा जासे कि आप जानते हैं और गाइस कन्वीनिस टून में हमको देखने को मिलते हैं कुछ जैस्चर स्क्रीन ऑफ जैस्चर ताम को दिखा देता हूं कि कहा पर मिलेंगे आपको स्क्रीन ऑफ जैस्चर यहां से आप इनेबल कर स तो यहां पर camera open हो गया है तो sorry guys flash की विज़से आपको दिखनी रहोगा तो मैं फिर से आपको एक बार दिखा देता हूं तो अब देखिए मैं V बनाऊंगा तो यहां पर flash बंद हो जाएगी या फिर open होगी तो आप देख सकते हैं कि screen of gestures यहां पर काम कर रहे हैं तो यहां पर भी काम कर रहे हैं तो कोई दिख्कत नहीं है तो चलिए जब हम बात करते हैं सिस्टम आपके यहां पर नॉर्मली नहीं होता है आपको इसको long hold करके video पर open करना परता है तो आप देख सकते हैं कि यह जो camera है यह open नहीं हो रहा है यहां पर black screen दिखाई दिखाई द आप फोटो पर क्लिक करोगे तो यह crash हो जाएगा तो पोट्रेट पर भी काम कर रहा है पोट्रेट वीडियो और स्लो मोशन भी यहां पर working है आपको 120 fps और 240 fps पर वीडियो रिकॉर्ड करने का option मिल जाएगा और स्लो मोशन यहां पर बिल्कुल भी लाग नहीं होती बिल्कु वरकिंगे मॉडियो भी यहां पर काम कार रहे हैं और कॉरनल बोड़िध वहां पकर नहीं कर सकते हैं कि अदेंगा ओर यहां पर मडेस काम कर रहा है तो इसका डॉकल अब्लेबल है कलरोज 6 में डाक मोड के ग्लिचिस देखने को मिलते हैं आपको देखने को नहीं मिलेंगे डाक मोड यहां पर कम्प्लीटीव वरकिंग है और यह सिस्टम वाइड डाक मोड है तो सारी एपस जो है जो सपोर्ट करती है डाक मोड ब्लैक हो जाएंगी डार्क हो बैतार है जैसे कि इसमें वहां को अब बता दी है आरे यह ल का ब्लूटूट का वाइफाई का तो यहां पर खर यहां पर चाहिए यह बाद कर है और कभी कंप्लीट नहीं करतें और यहां पर यहां पर क्वाइट करतें और यहां पर करें तो यहां पर कड़ह और यहां पर जैसे यह आप चारजर कनेक्ट करते हैं तो यहां पर आपको चारजिंग अनिमीशन दिखता है तो यहां पर अभी पहना नहीं क्यूcket इस लाइक कर दो कमेंटकर हून पुण है और पर किया है मुझे ऐसे आगे बढ़ाते रहो ताकि मेरी वीडियो जो आगे जाके थोड़ी प्रोफेशनल टाइप बनने लगें तो आपको भी मज़ा है और मुझे भी बनाने में मज़ा है तो यहां तक पहुंचाने के लिए थैंक यू गाइस प्लीज सब्सक्राइब टू मैं अगर आपने अल्रेडी नहीं किया है तो थैंक यू